सब अपना आत्मविश्वास बनाए रखें, इस बात पे विश्वास रखें कि आपने जितनी पढ़ाई की है काफ़ी की है। डिटर्मिनिस्टिक रहें, करेजियस रहें। करेज का मतलब है कि हर दिन एक नई चुनौती के रूप में देखें और सोचें कि आज मेरा कुछ टारगेट्स हैं। रिलैक्स रहिए, कूल रहिए, जितना हो सकता है इन पाँच टॉपिक्स पे जितना रिवीजन आप कर सकते हैं और जो आप एक बेहतर तरीके से टेस्ट दे सकते हैं उसके साथ एक बेहतर और एक कंफर्टेबल पोजीशन में चले जाइए। ज़िंदगी को एक चित्र की तरह लीजिए, एक ड्राइंग की तरह लीजिए और खूब ड्राइंग बनाइए, उसमें खूब रंग भरिए, ज़िंदगी का वो पिक्चर अपने आप बेहतर बेहतर होता चला जाएगा।
डियर एस्पिरेंट, Vision IAS में आपका स्वागत है। जैसा कि हम जानते हैं, यूपीएससी की प्रीलिम्स एग्जामिनेशन 16 जून को शेड्यूल्ड है और इसमें लगभग 30 दिनों से भी कम का समय बचा है। आज के इस स्पेशल सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आखिर इन 30 दिनों की रणनीति क्या हो, और इसी डिस्कशन के लिए आज हमारे साथ जुड़े हैं Vision IAS की esteemed and senior फैकल्टी Mrityunjay sir. Sir, स्वागत है आपका।
Thank you Jitendra.
Sir, जैसे कि हम जानते हैं कि एग्जामिनेशन में यूपीएससी के प्रीलिम्स में एक महीने से भी कम का समय बचा है। आपके पास बहुत सारे स्टूडेंट आते होंगे अपने चैलेंजेस को लेके, कुछ गाइडेंस को लेके, तो सर क्या आप कुछ ऐसे, कुछ ऐसे चैलेंजेस शेयर कर सकते हैं या इशू शेयर कर सकते हैं जो स्टूडेंट इस टाइम फेस कर रहा है?
जितेंद्र, जैसा जनरली एक पैटर्न है कि एग्जामिनेशन से पहले एक एंजाइटी होती है बच्चों में, है ना। एंजाइटी को लेकर के थोड़ा सा, जैसे एंजाइटी होता है कि सर रिवीजन कैसे करें, है ना। दूसरा कि सर रिवीजन कर तो रहे हैं लेकिन याद नहीं रह रहा है, है ना, मेमोराइज नहीं हो रहा है। तीसरा, कई बार कॉन्फिडेंस लो होता है थोड़ा सा, मतलब इन जनरल पैटर्न है, सभी बच्चों में देखने को मिलता है, किसी एक बच्चे में नहीं, जनरली ऐसा हम मतलब अनुभव करते हैं। तो एंजाइटी भी महसूस होता है, कई बार कॉन्फिडेंस भी लो होता है, कई बार रिवीजन को लेकर के चीज़ें रहती हैं, कई बार ये बच्चों का डाउट रहता है कि सर टेस्ट कितना लिखें, टेस्ट कितना दिया जाना चाहिए, टेस्ट करें अब नहीं करें, छोड़ दें, मतलब इस तरीके के इन जनरल बच्चों के डाउट रहते हैं।
तो सर, जो चैलेंजेस और इश्यूज आपने बचाए बताए जो अभी फेस कर रहे होंगे स्टूडेंट, तो उनके समाधान के लिए कुछ सुटेबल रणनीति क्या हो सकती है अभी?
देखिए, जो ये एग्जामिनेशन है ना यूपीएससी का, दुनिया का सबसे टफेस्ट एग्ज़ाम है और इसमें ये एग्ज़ाम से ज़्यादा पर्सनैलिटी है आपका जो मायने रखता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमको सेल करना है, है ना, इस एग्जामिनेशन से, वो है सेल्फ कॉन्फिडेंस। तो आप सब अपना आत्मविश्वास बनाए रखें, इस बात पे विश्वास रखें कि आपने जितनी पढ़ाई की है काफ़ी की है, है ना। अपने ऊपर आत्मविश्वास बनाए रखें, सेल्फ मोटिवेटेड रहें, है ना। सेल्फ मोटिवेटेड रहने का मतलब पॉजिटिव एटीट्यूड रखें। पॉजिटिव एटीट्यूड रखना बड़ा ज़रूरी पक्ष है। पॉजिटिव एटीट्यूड रखने का मतलब क्या है पॉजिटिव एटीट्यूड का मतलब है कि हम थोड़े कॉन्फिडेंट रहें, हम जो चीज़ पढ़ रहे हैं उसको लेकर के हम श्योर रहें कि जो पढ़ रहे हैं उससे एग्जामिनेशंस में सवाल आएंगे। डिटर्मिनिस्टिक रहें, करेजियस रहें। करेज का मतलब है कि हर दिन एक नई चुनौती के रूप में देखें और सोचें कि आज मेरा कुछ टारगेट्स हैं, उन टारगेट्स को अचीव करना है। इस तरह से थर्टी डेज में अपने उन चीज़ों को साधने की कोशिश करें।
सर जैसे कि आपने प्लानिंग और प्रिपरेशन का बताया, तो अगला मेरा सवाल सर ये कि रिसोर्सेज के बारे में बात करी जाती है कि प्रीलिम्स एग्जामिनेशन जो है उसको क्लियर करने के लिए या फिर उसमें बेहतर परफॉर्मेंस के लिए रिसोर्स का एक इफेक्टिव यूटिलाइजेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक। तो कुछ ऐसे रिसोर्सेज जो आवश्यक है और इम्पोर्टेंट है जो कि आप बता सकते हैं कि जिस पे स्टूडेंट को फोकस करना चाहिए।
देखिए, रिसोर्सेज जैसे आप अलग-अलग चीज़ें पढ़ रहे होंगे, लेकिन जो पढ़ाई का तरीका होना चाहिए अगर हम उसको बात करें तो उसको तीन नज़रियों में या तीन तरह से कैटेगराइज कर सकते हैं। एक है स्टैंडर्ड मटेरियल पढ़ना, यानी कि जो भी आप स्रोत पढ़ रहे हैं, एन सी ई आर टी पढ़ रहे हैं, विज़न का मैगजीन पढ़ रहे हैं या विज़न के मटेरियल्स पढ़ रहे हैं, क्यू आर एम पढ़ रहे हैं, मतलब एक स्तरीय मटेरियल पढ़ना। दूसरा, जो हम पढ़े हैं उसको रिटेन करने के लिए रिवाइज करना। और तीसरा, जो हम रिवीजन कर रहे हैं, हम जो स्तरीय चीज़ें पढ़ रहे हैं उसको लगातार जांचना कि जिससे पहले यूपीएससी हमको जांचे उससे पहले हमको कुछ प्रैक्टिस कर लेना है। तो हमारा जो पढ़ने का जो सही सटीक रणनीति होना चाहिए उसमें तीन चीज़ें ज़रूर होनी चाहिए। एक, पढ़ना क्या है, मतलब स्तरीय चीज़ें, पॉलिटी है, इकॉनमी है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, इसको एक स्टैंडर्ड चीज़ों से पढ़ा जाना चाहिए। दूसरा, इसका रिवीजन बेहतर तरीके से होना चाहिए। और तीसरा, प्रैक्टिस पे फोकस किया जाना चाहिए, मतलब टेस्ट दिए जाने चाहिए। इन तीन तरीकों से या तीन तरीके अभी जो तीस दिन बचे हुए हैं, कोई भी टॉपिक है आप उसको तीन तरीकों से अगर लेकर के चलते हैं तो नेक्स्ट थर्टी डेज में वो टॉपिक आपका एक मजबूत पक्ष हो जाता है।
तो सर जैसे कि आपने अभी रिसोर्सेज के बारे में बताया, हम देखते हैं जैसे कि यूपीएससी के एग्जाम का जो सिलेबस काफ़ी सारा बड़ा है, तो ऐसी कोई प्रैक्टिकल रणनीति हो सकती है कि आने वाले जो तीस दिन है प्रीलिम्स से पहले स्टूडेंट एटलीस्ट एक बार सिलेबस को कंप्लीट रिवाइज कर पाए?
देखिए, जो पिछले दस सालों का अगर हम ट्रेंड और पैटर्न देखें तो ये ट्रेंड और पैटर्न तो यही बताता है कि पांच कोर एरियाज़ हैं यूपीएससी के, जिसमें कभी किसी का वज़न बढ़ाता है, किसी का वज़न कम करता है। वो पांच कोर एरियाज़ हैं ज्योग्राफी प्लस एनवायरनमेंट, जिससे सबसे ज़्यादा सवाल है थर्टी के राउंड, मतलब ये दस सालों का औसत बताता है। दूसरा इकॉनमी है, पॉलिटी है, हिस्ट्री है। तो अगर ये पांच सब्जेक्ट ले लें, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, इकॉनमी, पॉलिटी और हिस्ट्री, अगर हम इन पांच सब्जेक्ट्स को लें तो ये पांच सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा वज़न या वेटेज रखते हैं। तो हमारा जो समग्र रणनीति होना चाहिए वो इन तीन पाँच, ये जो पांच सब्जेक्ट्स हैं इनको तीन नज़रिए से देखें। जैसे मैंने आपको पहले कहा, स्तरीय मटेरियल जो भी आपके पास है, जिससे भी आपने पढ़ा है, अभी उसको चेंज नहीं करना है। जो भी आप पढ़ते चले आ रहे हैं उसको बार बार पढ़ना है, मतलब रिवीजन करना है और कुछ बेहतरीन टेस्ट देने हैं, यानी कि कुछ टेस्ट के प्रैक्टिस करने हैं, ताकि आप उन पाँच टॉपिक्स में, पाँच कोर एरियाज में बेहतर होते चले जाएँ। रिलैक्स रहिए, कूल रहिए, जितना हो सकता है इन पाँच टॉपिक्स पे जितना रिवीजन आप कर सकते हैं और जो आप एक बेहतर तरीके से टेस्ट दे सकते हैं उसके साथ एक बेहतर और एक कंफर्टेबल पोजीशन में चले जाइए।
तो सर हमने इस रिसोर्सेज की अभी बात करी और रिवीजन की बात करी, इसी में करंट अफेयर आता है। तो करंट अफेयर की हम लोग जैसे बात करते हैं, मार्केट में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन ओवरलोड रहता है करंट अफेयर को लेकर, विभिन्न प्रकार की मैगजीन रहती है, न्यूज़पेपर रहते हैं। तो स्टूडेंट को करंट अफेयर को रिवाइज करने को लेकर क्या अप्रोच अपनानी चाहिए इन आखिरी तीस दिनों में?
देखिए, सीमित करेंट अफेयर्स एक अच्छा खासा वजन रखता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। 2017 के बाद से लगातार वज़न बढ़ा भी है करेंट अफेयर्स का, मतलब दो तीन सवाल इधर उधर रहते हैं, लेकिन जनरली 25 से 30 सवाल करेंट अफेयर्स के रहते हैं। ये 2017 के बाद से लगातार ट्रेंड है। तो हमारे एग्जामिनेशन में जो हम एग्जामिनेशन दे रहे हैं उसमें करेंट अफेयर्स को हमको साथ में लेके चलना चाहिए। अब जैसे कि आपका सवाल है कि काफ़ी सारे संसाधन रिसोर्सेज फैले हुए हैं, ना, बिखराव काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में कुछ स्तरीय मटेरियल जिससे कंसिस्टेंटली क्वेश्चंस आ रहे हैं, जैसे पी टी थ्री सिक्सटी फाइव बहुत ही पॉपुलर मटेरियल जो कि लगभग सारे स्टूडेंट्स के द्वारा पढ़ा जाता है। तो अगर आपने वो पढ़ा है, सपोज करते हैं, अगर वो नहीं पढ़ा है या कुछ और पढ़े हैं तो आप उस पर स्टिक करें। अब ये नहीं कि अभी पी टी सिक्सटी फाइव पढ़ना शुरू करें, लेकिन अगर आपने पी टी थ्री सिक्सटी फाइव पढ़ा है तो उसी को बार बार रिवाइज़ करें, तीन बार, चार बार, पाँच बार, जितनी बार रिवाइज़ कर पाएँ उतनी बार उसका रिवीजन करें। इससे क्या होगा कि आपका जो रिसोर्स है वो लिमिटेड हो जाएगा और मल्टीपल रिवीजन्स हो जाएंगे। और चूँकि करंट अफेयर्स का विस्तार बहुत ज़्यादा है, तो अगर हम प्रभावी रूप से उसका रिवीजन कर पाते हैं तो ये स्थिति आपको एक बेहतर पोजीशन है। मतलब क्या है, फोटो मेमोरी का ही तो इस्तेमाल करना है एग्जामिनेशन में, चीज़ें आपके सामने होंगी। तो अगर हम रिसोर्सेज को चार पाँच बार पढ़ के गए हैं तो हमारा फोटो मेमोरी बेहतर हो जाएगा, तो उसको रिटेन करना और उसके साथ मैच करना आसान हो जाएगा। तो जो हमारा सिलेबस है या हमारा जो रिसोर्स है उसको लिमिटेड रखें और उसके मल्टीपल रिविजन्स पे फोकस करें।
सर अगला सवाल मेरा करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है। जैसे कि करंट अफेयर के काफ़ी सारे रिसोर्स अवेलेबल है, स्टूडेंट ने अभी तक कुछ पढ़ा भी होगा, तो क्या उसको आखिरी तीस दिनों में कोई रिसोर्स चेंज करना चाहिए? साथ ही साथ में स्टूडेंट का एक डाउट रहता है कि आखिरी के जो एक महीना बचा एग्जाम का भी लेके, तो उसमें क्या न्यूज़पेपर भी पढ़ना चाहिए उसको?
देखिए, एक तो रिसोर्स लास्ट में चेंज नहीं करना चाहिए। जो भी आपने पढ़ा है, जो स्तरीय चीज़ें आपने पढ़ी हैं, उस पर विश्वास, जैसा मैंने कहा, कॉन्फिडेंट रहें, है ना, उसको लेकर के बेहतर रहें कि हाँ क्वेश्चंस आएंगे, बस मुझे चार से पाँच रिवीजन करना है। तो अभी जो मेन फोकस होना चाहिए रिवीजन पे फोकस। देखिए, इसमें जो पक्ष है वो ये कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं अभी चेंज नहीं करना चाहिए। जो भी हमने पढ़ा है कॉन्फिडेंट रहिए कि उससे सवाल आएंगे। आप अभी जो फोकस करेंगे वो है बार बार मल्टीपल रिविजन्स पे, तो उस पर फोकस करें। न्यूज़पेपर अभी नहीं पढ़ना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। अभी न्यूज़पेपर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो पांच कोर एरियाज़ हैं या जो हमारा P T three six five है, उस मटेरियल को मल्टीपल मल्टीपल रिविजन्स के साथ जाए।
सर, इसी से जुड़ा हुआ मेरा अगला सवाल है कि जैसे करंट अफेयर की जो इन्फॉर्मेशन होती है, एक तो बहुत ज़्यादा होती है, दूसरी जो इन्फॉर्मेशन है उसको रिटेन करना और एग्जाम में रिकॉल करना स्टूडेंट के सामने चैलेंज आता है, तो इस चैलेंज को स्टूडेंट कैसे ओवरकम कर सकता है?
देखिए, रिकॉल का जो समस्या है वो तो एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, मतलब ये जनरली हर बच्चे के साथ होगा, किसी को पॉलिटी के साथ होगा, किसी को इकोनॉमी के साथ होगा, किसी को किसी, किसी सब्जेक्ट, मतलब करेंट अफेयर्स बेस्ड में ही पॉलिटी के साथ भी हो सकता है, इकोनॉमी के साथ भी हो सकता है, ये सब चीज़ें होंगी, ये नॉर्मल प्रक्रिया का हिस्सा है, ऐसा होगा। अब इसको ठीक कैसे किया जाए, सवाल ये है। तो ठीक करने का जो तरीका है, अगर हम इसको कहें तो उसको रिवीजन की टेक्निक कहा जाता है कुल मिला करके। कि रिवीजन की टेक्निक में अगर हम बात करें तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ तो है रिवीजन तो करना ही है। दूसरा, अगर हम उसको कुछ टेस्ट के साथ इंक्लूड कर लेते हैं, टेस्ट के साथ मतलब है कि सपोज करें कि हम करेंट अफेयर्स के 500, 600 अलग अलग सिचुएशंस में जाएं, जिसको कहा जाता है सिचुएशनल अवेयरनेस, कि मान लेते हैं कि एनवायरनमेंट में कॉप अट्ठाईस की मीटिंग हुई, सपोज करते हैं, तो कॉप अट्ठाईस में कुछ हम लोग ने चीज़ों ने को पढ़ा, तो क्यों ना कॉप अट्ठाईस के कुछ पाँच सात सवाल कर लिए जाए, तो सिचुएशनल अवेयरनेस बेहतर हो जाता है। तो हमको कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करंट अफेयर्स की करनी चाहिए। ये दोनों चीज़ें अगर हम करें तो इसका मतलब है कि हम एक बेहतर स्थिति में होंगे, यानी बहुत सारी चीज़ों को एलिमिनेट करना सीख जाएंगे, फोटो मेमोरी के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों को रिटेन करना सीख जाएंगे।
सर, जैसे कि हमने रिसोर्सेज की बात करी और अभी आप करंट अफेयर के लिए बता रहे थे कि रिवाइज करना चाहिए और प्रैक्टिस करना चाहिए, तो इसी से जुड़ा हुआ एक अगला है कि Mock Test और प्रैक्टिस का इंपॉर्टेंस के बारे में। तो जैसे कि बोला जाता है कि यूपीएससी के एग्जामिनेशन में प्रीलिम्स के लिए स्पेशली बहुत सारे टेस्ट लगाने चाहिए, जनरली टॉपर भी बोलते हैं इस चीज़ को। तो अभी आखिरी के 30 दिन बचे हैं, अब Mock Test को स्टूडेंट कैसे अपनी पढ़ाई में इनकलकेट करे या उसको कैसे अलाइन करे ताकि वो एक बेहतर आउटपुट ला पाए?
देखिए, टेस्ट तो एक इंपॉर्टेंट पक्ष है, है ना। इससे पहले यूपीएससी टेस्ट करे आपका, हमको खुद अपना सेल्फ असेसमेंट करना चाहिए, तो टेस्ट तो एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करें, तो इसका इस्तेमाल इस तरह से करना चाहिए कि ऐसे समझें कि कोई भी टेस्ट का जो पर्पज़ होता है, उसका पर्पज़ ये नहीं होता है कि वो सवाल यूपीएससी पूछ ले, पर्पज़ ये होता है कि वो सवाल यूपीएससी के स्तर का हो, पहली बात, ताकि जब वो वहाँ जाएँ तो हमको कुछ ऐसा ना लगे कि हम बहुत ये जो सिचुएशन वाले न्यू है या पैनिक का कुछ हो, देख करके लगे कि हमने ऐसा बहुत सारा क्वेश्चन पहले प्रैक्टिस किया, मतलब हम बहुत ही कंफर्टेबल जोन में हो। तो एक तो टेस्ट का ये पर्पज़ है कि न्यूनेस वाला स्थिति नहीं होना चाहिए। दूसरा, टेस्ट हम इसलिए करते हैं ताकि हम अपने मिस्टेक्स को मिनिमाइज़ करना सीखें। और मिस्टेक्स को मिनिमाइज़ कैसे करते हैं, सपोज करते हैं कि हमने एक टेस्ट दिया, कोई भी एक टेस्ट दिया, फुल लेंथ टेस्ट हमने दिया, उसमें सौ सवाल थे। अब ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं कि सौ के सौ सवाल सही हों, उसमें डेफिनेटली सवाल गलत होंगे और शुरुआती दौर में है तो गलतियाँ तो खूब सारी होंगी और गलतियाँ होनी भी चाहिए। मान लेते हैं कि हमने 25 से 30 गलतियाँ की, मान लेते हैं 40 गलतियाँ की, तो 40 जो हमने गलतियाँ की हैं उसका कुछ पैटर्न तो होना चाहिए ना। पैटर्न क्या हो सकता है कि हम पहले 40 क्वेश्चंस को एनालाइज करें कि किस किस एरिया से गलत हो रहा है। जैसे सपोज करें पॉलिटी, हो सकता है कि पाँच सवाल पॉलिटी के गलत हो, हो सकता है छः सवाल इकॉनमी के गलत हो, हो सकता है इन्वायरमेंट के पाँच छः सवाल गलत हो। हम एक उसमें एक ब्लैंक शीट लें और उसमें लिख लें polity, economy, geography, environment, history, जो भी सेक्शंस हैं। फिर उसको ना छोटे छोटे पॉइंट्स में डिवाइड करें कि पॉलिटी का कौन सा हिस्सा, डीपीएसपी था, फंडामेंटल राइट था, सेंट्रल स्टेट रिलेशंस थे, वहीं लिख दें। ज्योग्राफी है, मान लीजिए कि चक्रवात वाले में गलतियां हो गई, मान लेते हैं कि जलवायु परिवर्तन से रिलेटेड कोई कॉन्सेप्ट था उसमें गलतियां हो गई। इस तरह से हम ब्लूप्रिंट तैयार कर लें कि इस टॉपिक को, ये सौ सवाल जब मैंने किया और मैंने पहले पढ़ा था, लेकिन ये टॉपिक ऐसे निकल करके आया जिससे मेरी गलतियां हो रही हैं। तो टेस्ट के बाद हमारा जो प्रियोरिटी है, मतलब टेस्ट आपको क्या क्रिएट करता है, आपको स्ट्रेंथ बताता है कि ये आपका मजबूत पक्ष है जो सही हो रहे हैं और ये आपका कमज़ोर पक्ष है। उस कमज़ोर पक्ष का खाका आपके पास होना चाहिए और फिर अगला टेस्ट देने से पहले उन कमज़ोर पक्षों का रिवीजन हो जाना चाहिए। और जब हम एक टेस्ट देते हैं, दो टेस्ट देते हैं, तीन टेस्ट देते हैं, तो बार बार हम अपनी कमज़ोरियों को समझते हैं। धीरे धीरे करके जब हम कमज़ोरियों पे काम करते हैं, रिविजन्स पे काम करते हैं, तो इसी को कहा जाता है मिनिमाइजेशन ऑफ मिस्टेक्स। ये कुल इंटेंशन होता है टेस्ट का। इस तरह से इसका यूटिलाइजेशन किया जाना चाहिए।
आपने जो तरीके बताए सर, उससे परफॉर्मेंस एनालिसिस भी हो जाता है और मिस्टेक्स को भी मिनिमाइज कर सकते हैं।
जी जी, मिनिमाइज कर लें।
ठीक है, अगला सवाल सर मेरे इससे जुड़ा हुआ है। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स इस तरह के डाउट लेके आते हैं कि उनका सेक्शनल टेस्ट जो होते हैं subject wise, polity, history, geography, उसमें उनका स्कोर अच्छा होता है, पर जब वो फुल लेंथ टेस्ट देते हैं या फिर अभ्यास देते हैं तब उनके मार्क्स कम आते हैं। तो सर ऐसे स्टूडेंट को आप क्या सलाह देना चाहेंगे अपने से?
ये बहुत कॉमन है, होगा ऐसा, होगा ऐसा इसलिए, रीज़न ये है कि जब हम एक पर्टिकुलर सेक्शन का टेस्ट देते हैं तो हमारा सिलेबस बहुत कम होता है, तो हम हमारे पास रिवीजन का ज़्यादा स्कोप होता है, हमारे पास ज़्यादा समय होता है देने के लिए। लेकिन जैसे ही हम उस सेक्शनल टेस्ट से फुल लेंथ टेस्ट पे जाते हैं, उतने ही कम समय में हमको ज़्यादा चीज़ें रिवाइज करनी। तो शुरुआती दौर में जैसे ही आप सेक्शनल टेस्ट से फुल लेंथ टेस्ट की तरफ जाते हैं तो गलतियाँ तो होंगी और गलतियाँ स्वाभाविक है कि होंगी, है ना। जैसे सपोज कि सपोज करें आपने अभ्यास का टेस्ट दिया, तो अभ्यास का पहला टेस्ट, अभ्यास का दूसरा टेस्ट, अभ्यास के पहले टेस्ट में गलतियाँ ज़्यादा होंगी, अधिकतर बच्चों की ज़्यादा गलतियाँ होंगी। सेकंड टेस्ट में हम आएंगे तो गलतियाँ कम होंगी, थर्ड टेस्ट तक आते आते गलतियाँ और कम हो जाएंगी। रीज़न ये है कि पहले के बाद दूसरे में रिवीजन का ज़्यादा मौका मिला, दूसरे के बाद तीसरे में। तो जैसे ही हम सेक्शनल टेस्ट से फुल लेंथ टेस्ट में जंप करते हैं, स्वाभाविक सी बात है कि ज़्यादा सिलेबस होगा तो हमको उतना समय नहीं मिला है तो गलतियाँ होंगी। लेकिन जैसे जैसे फुल लेंथ टेस्ट बढ़ता चला जाएगा, एक देंगे, दो देंगे, तीन देंगे, धीरे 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 करके आपके मिस्टेक्स कम होते चले जाएंगे। तो बहुत नेचुरल है, कॉन्फिडेंट रहिए, ये नेचुरल प्रक्रिया का हिस्सा है। गलती होना कोई गुनाह नहीं है, गलती होगा और होता रहेगा। यूपीएससी के भी जब पेपर में आप जाएंगे और परीक्षा देंगे तो सौ सवाल सही नहीं होंगे, गलतियां होंगी।
बस गलतियों में कमी लाना है, मिनिमाइज़ करना है और मिनिमाइज़ करने के लिए लगातार टेस्ट देने हैं।
सर जैसे कि एग्ज़ाम को आखिरी के तीस दिन बचे, तो अभी स्टूडेंट को क्या रणनीति अपनाना चाहिए कि टेस्ट अधिक से अधिक दे या फिर जो टेस्ट वो अब तक दे चुका है उसका रिवीजन उसको करना चाहिए?
देखिए, ऑप्टिमम होना चाहिए, ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है, लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है टेस्ट का मूल पर्पज़ ये नहीं है कि आप एक रैट रेस की तरह उसका इस्तेमाल करें कि आज एक दें फिर दूसरा दें तीसरा दें चौथा दें, वो पर्पज़ नहीं है। टेस्ट का पर्पज़ ये है कि दो टेस्ट के बीच में थोड़ा गैप रखें। गैप इसलिए रखें कि पहले टेस्ट में जो खामियां हैं उन पे वर्क वर्क करें, मतलब वो जो कमियां हैं जो गलतियां हैं उनको ठीक करें, फिर दूसरा टेस्ट फिर तीसरा टेस्ट। अगर गलतियां कम हैं तो नंबर ऑफ टेस्ट बढ़ा सकते हैं, अगर गलतियां ज़्यादा हैं तो नंबर ऑफ टेस्ट कम करके गलतियों पे ज़्यादा काम करें। तो वेरिएशन है, मतलब उसमें वेरिएशन हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि जब आपने फुल लेंथ टेस्ट देना शुरू किया तो पहले और दूसरा टेस्ट जो फुल लेंथ दे रहे हैं, शुरू में हो सकता है कि गैप ज़्यादा हो क्योंकि गलतियाँ ज़्यादा हो रही होंगी, उसमें काम करने में समय लगेगा। मतलब उनको एरियाज़ को आइडेंटिफाई किया, उसमें हमने टेस्ट दिया, जैसे जैसे टेस्ट बढ़ा, सपोज करें तीसरा चौथा, गलतियाँ कम होनी शुरू हो गई, तो ऐसे में आप गैप को कम कर सकते हैं। तो बड़ा डायनेमिक है, आप पे निर्भर करेगा, लेकिन हाँ मतलब जनरली एक से दो टेस्ट के बीच में गैप रखें, जब तक कमियों को ठीक ना कर लें तब तक दूसरे टेस्ट की तरफ मूव ना करें।
वो टाइम जो रहेगा बीच में टेस्ट का उसमें एनालिसिस हो सकता है एटलीस्ट। जी सर। एक सर बताया जाता है कि जैसे यूपीएससी के एग्जाम को पैटर्न को समझने के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो रहते हैं उन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब आखिरी के तीस दिन बचे, तो स्टूडेंट किस प्रकार से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अपनी तैयारी में इनकलकेट कर सकता है ताकि वो मैक्सिमम आउटपुट उसको एग्जाम में मिल सके?
देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर एक इंपॉर्टेंट बैरोमीटर है, मतलब आपको डायरेक्शन देते हैं, दिशा दिखाते हैं कि हम एक बेहतर स्थिति में हैं या नहीं है। लेकिन बहुत सारे पेपर ऐसे हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो डायनामिक या करेंट अफेयर्स के साथ जोड़ करके पूछेंगे। मान लीजिए सपोज करें 2012 में कोपेनहेगन का एकॉर्ड हुआ है ना, और मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की एक मीटिंग कोपेनहेगन में हुई। अब जब आपने वो सवाल देखा कि कोपेनहेगन में जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ हुई उसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, और वो सवाल आपसे ना हो रहा हो तो घबराए नहीं, क्योंकि वो उस साल का करेंट अफेयर्स था। तो फिर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर है उसको करते समय इस बात का ध्यान रखें कि कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो उस समय के करेंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से वैसे सवाल ना हो तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दस साल पुराना करेंट अफेयर्स है। लेकिन हाँ, क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर हमारे पास होना चाहिए, क्या उसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए? तो बिल्कुल किया जाना चाहिए, वो ज़रूरी पहलू है। वो हमको दो तीन बातें बताता है। एक हमको बताता है कि यूपीएससी का जो इवोल्यूशन है सवालों का वो किस तरह से हो रहा है। जैसे 2012, 13, 14 का अगर आप सवाल करेंगे या बच्चे जब करेंगे तो आपको नज़र आएगा कि सूचना आधारित सवाल काफ़ी ज़्यादा थे, कॉन्सेप्ट के सवाल थोड़े कम थे। 2014-15 के बाद हम देखते हैं कि कॉन्सेप्ट आधारित सवाल प्लस सूचना आधारित सवाल दोनों की संख्या बढ़ी।
और आगे चल करके दोनों के मिक्सचर वाले सवाल आने शुरू हो गए। तो ये आप पैटर्न जब आप क्वेश्चंस करते हैं तो आपको पैटर्न समझ में आता है, आपको एक इवोल्यूशन समझ में आता है कि इस इस प्रकार के सवाल हो सकते हैं। और जब हम सवालों को करते हैं तो जो पढ़ाई करते हैं आप, सपोज करिए कि आपने ज्योग्राफी पढ़ा और पढ़ने के बाद आपने देखा कि चक्रवात में एक सूचना आधारित सवाल था, चक्रवात में कॉन्सेप्ट आधारित था, और कोई नया चक्रवात आया उसके संदर्भ में सवाल था, उन दोनों को मिला करके कॉन्सेप्ट और सूचना का सवाल बना। तो जब हम ज्योग्राफी पढ़ेंगे और साइक्लोन पढ़ेंगे तो हम ये सोचेंगे कि साइक्लोन पढ़ते समय हमको बेसिक चीज़ें मालूम होनी चाहिए, हमको उसकी सूचना मालूम होना चाहिए, और साथ ही साथ हमको ये भी सोचना पड़ेगा कि क्या हाल फिलहाल में कोई बड़ा चक्रवात आया है। तो ये आपको एक दिशा देता है, एक डायरेक्शन देता है। इस संदर्भ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर हमेशा आपके पास होने चाहिए और समय समय पर उसको देखते रहें ताकि ट्रेंड को समझ पाएँ।
सर, हमने सारी Mock Test के बारे में सारी बात करी। अब जैसे कि यूपीएससी का एग्जामिनेशन जो प्रीलिम्स का वो शेड्यूल्ड है सोलह तारीख को। कुछ टॉपर्स बोलते हैं कि सारे सवाल अटेम्प्ट करने चाहिए, कुछ बोलते हैं कि नहीं कम करना चाहिए, जितना आपको आ रहा है उतना ही करना चाहिए। तो एक बेहतर रणनीति क्या होनी चाहिए, स्टूडेंट को एटलीस्ट कितना सवाल करना चाहिए अटेम्प्ट वहाँ?
देखिए, ये उस उस समय के पेपर पे निर्भर भी करेगा। जैसे लास्ट ईयर का कट ऑफ देखें तो 75 है, तो 75 क्वेश्चंस का मतलब क्या हो गया कि आपको अगर आपने 35 नेट क्वेश्चंस भी किए हैं तो भी कट ऑफ क्लियर हो गया। तो इस साल का कट ऑफ तो 35 था। अब नेक्स्ट ईयर जो सवाल पूछा जा रहा है उसके उसका स्तर क्या है, CSAT का पेपर क्या है, इन सब चीज़ों के साथ जोड़ करके होगा। तो आप ये बस देखें वहाँ पर कि कोशिश करें कि मैं उन सवालों को अटेम्प्ट करूँ, उन सवालों को अटेंड करूँ जिसमें गलती होने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है। जैसे जैसे हमको चार कोई स्टेटमेंट उसमें चार में से दो स्टेटमेंट आते हैं या तीन स्टेटमेंट आते हैं, तो वैसे सवालों को मतलब कोशिश किया जाना चाहिए कि करें। लेकिन सपोज करें कि कोई स्टेटमेंट है, कोई सवाल है, उसमें चार में से हमको तीन स्टेटमेंट्स नहीं आते हैं, केवल एक ही स्टेटमेंट आता है, तो उसमें गलत होने की प्रोबेबिलिटी अपेक्षाकृत ज़्यादा है। तो आप आइडेंटिफाई करें और फिर सवालों को करें। इन जनरल अगर हम बात करें तो अगर सवाल अटेंड करना तो ज़रूरी है, लेकिन उसकी एक्यूरेसी पे काम करना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी पक्ष है।
सर, अभी तक हमने जैसे यूपीएससी की तैयारी के काफ़ी सारे पहलू देख लिए, रिसोर्स क्या होना चाहिए, करंट अफेयर कैसे पढ़ना चाहिए, साथ साथ में Mock Test कितने लगाने चाहिए और कैसे लगाने चाहिए। अब सर एक महत्वपूर्ण पहलू और है कि इस दौरान मोटिवेशनल इश्यूज़ काफ़ी सारे आते हैं, मेंटल इश्यूज स्टूडेंट को आते हैं। तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि जैसे जैसे यूपीएससी के एग्जाम पास में आ रहा है प्रीलिम्स का, तो स्टूडेंट को अपनी मेंटल और फिजिकल हेल्थ जो है उस पर कितना ध्यान देना चाहिए और इसके बारे में आप क्या टिप्स शेयर करना चाहेंगे?
देखिए, मेंटल और फिजिकल हेल्थ को कुछ इस तरह से देखें कि जैसे हम फिजिकल हेल्थ की बात करते हैं तो फिजिकल हेल्थ की हम बात करते हैं तो हम क्या कहते हैं, दो चीज़ों का कि हमको एक्सरसाइज करना चाहिए और हमारा जो भोजन होना चाहिए, जो हमारा फूड होना चाहिए वो साफ़ और स्वच्छ होना चाहिए, है कि नहीं, कंटेमिनेटेड नहीं होता है। अगर फूड कंटेमिनेटेड हुआ तो इसका मतलब है हमारे फिजिकल हेल्थ पे प्रभाव पड़ेगा। कंटेमिनेशन या प्रदूषण समझ लीजिए, या दूषित अगर कोई भोजन हम करते हैं तो हमारा स्वास्थ्य खराब होगा, फिजिकल हेल्थ में प्रॉब्लम होगा। सेम सिचुएशन मेंटल हेल्थ के बारे में सोचें कि जो हमारा मेंटल हेल्थ है वो पॉजिटिव और नेगेटिव दो प्रकार के थॉट, मतलब अच्छे खाने, अच्छे भोजन और खराब भोजन, कुछ उस तरह से। तो अगर हम खराब भोजन को अपने मेंटल हेल्थ को फीड करते रहेंगे, नेगेटिव है, जैसे मेरा नहीं होगा, मैंने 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 अच्छे से नहीं पढ़ाई की है, है ना, बाकियों ने बहुत अच्छा पढ़ा है, मतलब इस तरीके का जो थॉट है क्या है, दूषित थॉट है, ये हमेशा अपने स्ट्रेस क्रिएट करेगा। तो हमको जैसे फिजिकल हेल्थ के लिए अच्छा भोजन करना चाहिए, वैसे मेंटल हेल्थ के लिए हमको पॉजिटिव एटीट्यूड यानी कि एक पॉजिटिव माइंडसेट में रहना ज़रूरी है। तो इस पे हमको काम करना चाहिए। कोशिश करें कि दिन भर में ऐसे नेगेटिव थॉट्स नहीं आने दें। नहीं आने के लिए क्या करना पड़ेगा? नहीं आने के लिए सबसे ज़्यादा आपको फ्यूचर के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। फ्यूचर को लेकर के कि मैं फ्यूचर ठीक कर दूंगा, ऐसा नहीं सोचना चाहिए। आप अपने हैबिट्स को ठीक करें, मतलब थॉट प्रोसेस को ठीक करें, फ्यूचर अपने आप अच्छा हो जाए। तो हमको अपने हैबिट्स पे, मतलब बेसिक्स और प्रोसेस पे काम करने की ज़रूरत है। दूसरा, इन केस मान लेते हैं कि मेंटल हेल्थ से रिलेटेड चुनौतियाँ हो रही हैं, हम इतने उलझ गए हैं कि हम उसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, तो हमको उसकी बात करनी चाहिए। जैसे Vision IAS पे मेंटरशिप का प्रोग्राम है, तो उस मेंटरशिप के प्रोग्राम के माध्यम से आप बात करें, डिस्कस करें कि इस टॉपिक में ये इशू आ रहा है, पर्सनल लेवल पे ये डिस्कशन या जो भी चुनौतियाँ आ रही हैं, आप चर्चा करें, डिस्कस करें, आपको रास्ता मिलेगा। तो वो भी करने की ज़रूरत है, वो भी अगर ज़रूरत पड़े तो किया जाना चाहिए।
सर अभी जो अगला क्वेश्चन है मेरा, वो जो स्पेशली एग्ज़ाम देने वाले हैं 16 तारीख को, उनके लिए है। तो जैसे जैसे एग्ज़ाम की डेट पास में आ रही है, एंग्जाइटी और प्रेशर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, तो उसको हैंडल करने के क्या तरीके होने चाहिए स्टूडेंट अभी जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके पास?
देखिए, एंजाइटी और प्रेशर प्रेशर जो है वो तो नॉर्मल है, मतलब ये हमको होता है, जनरली स्वाभाविक सी बात है, बस ये ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एंजाइटी जब भी हम कोई नई चीज़ करने जाते हैं, कोई चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो हम थोड़ा सा एंजाइटी फील करते हैं, लेकिन वो ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब इसके लिए क्या करना है, इसके लिए कुछ मत करिए, अपना एक रूटीन फिक्स करें, एक टारगेट, छोटे छोटे गोल्स बनाएं, छोटे छोटे स्मॉल स्मॉल गोल्स कि आज मुझे ये चीज़ें ये चीज़ें करनी है, उन गोल्स को अचीव करें, मतलब व्यस्त रहें। व्यस्त रहेंगे तो वो आपके स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतर है, मतलब एंजाइटी वाला एक जो पक्ष है वो नहीं आएगा। तो छोटे छोटे गोल्स बनाएं और उस पर लगातार हर दिन थोड़ा थोड़ा काम करते रहें।
सर अब जैसे एग्ज़ाम शेड्यूल्ड है 16 जून को, तो ऐसा कोई मोटिवेशनल मैसेज आप देना चाहेंगे ताकि जो स्टूडेंट इसके लिए अपेयर हो रहे हैं उनका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो और वो एग्ज़ाम के दिन बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाए और सफल हो सके?
देखिए, मैं अ, हमेशा बच्चों को कहता हूँ, आपको भी यही कहूँगा कि देखिए, ज़िंदगी को गणित की तरह नहीं लीजिए, मैथ्स की तरह नहीं लीजिए। मैथ्स की तरह का कोई फार्मूला नहीं है और कोई ऐसा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन नहीं है। ज़िंदगी को एक चित्र की तरह लीजिए, एक ड्राइंग की तरह लीजिए और खूब ड्राइंग बनाइए, उसमें खूब रंग भरिए, ज़िंदगी का वो पिक्चर अपने आप बेहतर बेहतर होता चला जाएगा। तो पिक्चर बनाने का मतलब है कि आप उसमें ऊर्जा दें, उसमें मेहनत करें, चीज़ें स्वतः ही बेहतर बेहतर और बेहतर होती चली जाएंगी।
Sir, thank you very much for sharing your valuable insights और guidance regarding the prelims examination. उम्मीद है आपको सर के द्वारा दिए गए टिप्स और गाइडेंस से आप लाभान्वित होंगे आपके यूपीएससी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। इसके साथ ही आप सकारात्मक रहिए, समर्पित रहिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। और Vision IAS की ओर से आपको UPSC Prelims 2024 के लिए all the very best. Thank you so much.